अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? ठीक हैं, उम्मीद करता हूँ ठीक ही होंगे बेटे। आज हमने पढ़ना है numerical नंबर फोर से स्टार्ट करना है, चैप्टर वन। ठीक है, पहले हमने प्रीवियस लेक्चर में हमने चैप्टर वन के तीन numerical किए थे, आज हम आगे कंटिन्यू करेंगे। Numerical नंबर फोर है बेटे हमारे पास, कहता है express in standard form. Standard form में हमने एक्सप्रेस करना है जी। Numerical number four, express in standard form. हमारे पास स्टैंडर्ड फॉर्म में गिवन करना है हमने इन सवालों को, क्वेश्चंस को जी। नंबर वन है हमारे पास one one six eight ten minus twenty seven, second one is thirty two ten power five, third one is seven twenty five ten minus five kilogram and the last one is zero point zero two ten raise to power minus eight. Okay बेटे, लुक here जी, हमारे पास वन पॉइंट वन सिक्स एट, इसको आप लिख सकते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म, मतलब फर्स्ट वैल्यू के बाद पॉइंट लगाना। वैल्यू कौन सी? नॉन जीरो, ये वन नॉन जीरो है। One point one six eight ten की पावर कितनी आई, क्योंकि पॉइंट थ्री वैल्यू पीछे गया तो three minus twenty seven as it is. अब आपको पता है ट्वेंटी सेवन में से थ्री जाके आता है ट्वेंटी फोर आता है। ओके बेटे, तो one point one six eight ten raise to power minus का ट्वेंटी फोर। अब इसको आप लिख सकते हैं थ्री पॉइंट टू टेन की पावर वन और ये फाइव एज it is. Five और वन कितना आता है जी? सिक्स। अगेन सेवन पॉइंट, इसको लिखेंगे सेवन पॉइंट टू फाइव क्योंकि पॉइंट दो वैल्यू पीछे गया तो टेन की पावर टू और ये minus five as it is. और ये किलो में टेन की पावर कितनी होती है बेटे? थ्री होती है। ओके हाँ जी, तो थ्री और two five, five minus five cancel with each other, seven point two five अकेला रह गया और ये ग्राम आंसर। ओके बेटे ठीक है, इधर देखें अब ये पॉइंट दो वैल्यू आगे जा रहा है, मतलब टू पॉइंट जीरो टेन की पावर माइनस टू, क्योंकि दो वैल्यू आगे गया ना, माइनस टू आया और minus eight as it is. अब आपको पता है एट और टू कितना होता है जी, माइनस का टेन। और आप पॉइंट जीरो लिखो या ऐसे लिखो, बात एक ही है, क्योंकि आपको पता है राइट साइड पर पॉइंट के साथ जीरो की कोई वैल्यू नहीं, उसको आप ना भी लिखें तो चलेगा। ठीक है जी, इसी तरह करते हैं numerical number five. Numerical number five में भी हमने इसी तरह करना है, express in standard form, standard form में करना है जी। नंबर वन है हमारे पास sixty four hundred kilometre, number second है हमारे पास three eight zero, three hundred eighty thousand kilometre, third है जी थ्री हंड्रेड मिलियन जी मीटर पर सेकंड, और लास्ट वन है जी सेकंड्स इन अ डे, एक दिन में सेकंड्स बताने हैं जी बेटे। तो इसको करेंगे, आपको सिंपल सी बात है, सिक्स पॉइंट फोर लिखेंगे, पॉइंट राइट साइड लेफ्ट पे गया, तीन वैल्यूज़ गया तो टेन की पावर थ्री, क्योंकि one two three kilometre as it is ये आंसर। अब इसको लिखेंगे थ्री पॉइंट एट टेन की पावर कितना बन रहा है, one two three four five, किलोमीटर। इसी तरह आप ये देखें यहाँ पे three into ten raise to power three three six और टू एट मीटर पर सेकेंड। और यहाँ सेकंड मिनट, एक दिन में कितने सेकंड होते हैं पहले पता होना चाहिए, एक दिन में आवर्स कितने हैं। One day is equal to twenty four hour, one hour is equal to sixty minute and 1 minute is equal to 60 second. When you multiply all these value to 24, 60 into 60, you got your answer 86400 second. अब इसको लिखना है किसमें, स्टैंडर्ड फॉर्म में, मतलब 8.64 फर्स्ट वैल्यू के बाद पॉइंट आया तो 10 की पावर कितना 1 2 3 4 सेकंड। उम्मीद है बेटे आपको समझ आ गई होगी। ये थे हमारे चैप्टर नंबर 1 का numerical नंबर 4 एंड 5। ठीक है, चलते हैं numerical नंबर 6 की तरफ। ओके बेटे, हमारे पास कहता है on using the screw vernier caliper, कहता है वर्नियर कैलिपर यूज़ कर रहे हैं, उसके जोस को जब क्लोज करते हैं तो कहता है फोर्थ डिवीजन उसकी ज़ीरो के साथ कोइंसाइड कर रही है। ठीक है, मतलब उसमें एरर है। तो बेटे रीडिंग लेने का आपको तरीका बताया हुआ है वर्नियर स्केल के हम कैसे रीडिंग लेते हैं जी। वर्नियर कैलिपर की हम रीडिंग लेते हैं सबसे पहले vernier scale plus sorry main scale plus vernier scale multiply least count. अब बेटे उसने कहा है जब उसने जोस को बंद कर दिया तो मेन स्केल का जीरो कोइंसाइड कर रहा है वर्नियर स्केल की फोर्थ डिवीजन से, मतलब मेन स्केल रीडिंग है जीरो, वर्नियर स्केल कितना डिवीजन है फोर्थ डिवीजन, किससे मल्टीप्लाई होगी लीस्ट काउंट। लीस्ट काउंट कितना होता है 0.01, इसको मल्टीप्लाई करेंगे 0.04 हमारे पास सेंटीमीटर आया। ये क्या आया बेटे जीरो एरर। ये जीरो एरर हमारा क्या है बेटे पॉजिटिव जीरो एरर है, और इसको हम करेक्शन कैसे करेंगे माइनस करके। बात समझ आई बेटे? हाँ, तो इसकी करेक्शन के लिए हम इसको फाइनल रीडिंग जो आंसर हमारा जो भी किसी चीज़ का मेजर करेंगे इस इंस्ट्रूमेंट की मदद से, उसमें से इसको क्या करेंगे माइनस करेंगे, इसलिए इसके दो आंसर हैं। ओके बेटे, ठीक है, इसी तरह करते हैं numerical नंबर 7 हमारे पास यहाँ पे हमारे पास गिवन है स्क्रू गेज, जिसकी पिच हमारे पास कितनी है जी 0.5 मिलीमीटर और उसकी नंबर ऑफ डिवीजन है 50 मिलीमीटर। कहता है इसका लीस्ट काउंट बताएं। बेटे उसका लीस्ट काउंट का हमने फार्मूला पढ़ा है, बिल्कुल आसान सा है numerical का फार्मूला। लीस्ट काउंट का हमने फार्मूला पढ़ा है स्क्रू गेज का कैसे डिवाइड करना है, हमने कहता है कि उसको हमने डिवाइड करना है पिच को किससे डिवाइड करना है नंबर ऑफ डिवीजन से। ठीक है, हाँ ये देखें कि pitch of screw gauge divided by number of division on a circular scale। तो पिच कितनी है 0.5, नंबर ऑफ डिवीजन है 50, जब डिवाइड करेंगे तो 0.01 मिलीमीटर आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है बेटे, उम्मीद है समझ आ गई होगी। ये इस टॉपिक में फार्मूला लिखा भी हुआ है जी। Numerical नंबर 8 है हमारे पास, कहता है कि आपने बताना है इसके अंदर किस किस के पास सिग्निफिकेंट के नंबर तीन हैं, तीन सिग्निफिकेंट किस में है। तो ये देखें three point double zero double six metre, ये एक सवाल है। दूसरा हमारे पास है जी zero point double zero three zero nine kilogram. Third question है जी हमारे पास five point zero five into ten की माइनस ट्वेंटी सेवन किलोग्राम और लास्ट वन है जी three zero one point zero सेकंड। तो बेटे देखें उसने पूछा तीन किस्में हैं, पहले इसमें देखें 1 2 3 4 5, इसमें 5 है सिग्निफिकेंट फिगर, इसमें 1 2 3 इसमें 3 है, इसमें 1 2 3 4 इसमें भी 4 है, और 1 2 3 इसमें भी 3 है। उसने पूछा तीन किस्में हैं, बी में 3 है और सी में 3 है। ओके बेटे, बाकियों में 3 नहीं है, इसमें भी 5 है, इसमें 4 है। ये लेफ्ट वाले 0 काउंट नहीं करते, रिमेंबर दिस थिंग। ओके चलें करते हैं numerical नंबर हमारा नाइन। नाइन में गिवन है, कहता है सिग्निफिकेंट फिगर बताने हैं फॉलोइंग में कितने कितने हैं। चलें देखते हैं। वन नाइन वाला क्वेश्चन है हमारे पास, फॉलोइंग के सिग्निफिकेंट फिगर बताने हैं हमने जी। नंबर 1 है हमारे पास one point double zero nine metre, second है हमारे पास जी zero point double zero four five zero kilogram, third one है जी one point double six into ten minus twenty seven kilogram, and the last one is two thousand one second. Okay बेटे, हमें नज़र आ रहा है यहाँ पे 4 वैल्यूज़ हैं, ठीक है, 1 2 3 4, इसमें कितने सिग्निफिकेंट फिगर हैं, 4। इसमें लेफ्ट वाले 0 काउंट नहीं होंगे, ये होंगे 1 2 3 वैल्यूज़ हैं, राइट वाला 0 काउंट होता है आपको पता है। इसमें 3 आ गया। अब इसमें देखें 1 2 3, इसमें भी 3 है सिग्निफिकेंट फिगर, और यहाँ पे 1 2 3 4, इसमें कितने आ गए, 4। ठीक है बेटे, हाँ तो ये था numerical नंबर 9। करते हैं लास्ट numerical इस चैप्टर का, numerical नंबर 10 इसमें हमारे पास कहता है एक चॉकलेट रैपर है जिसकी लेंथ कितनी है 6.7 और विड्थ कितनी है 5.4। चॉकलेट रैपर की लेंथ 6.7 सेंटीमीटर, विड्थ है जी 5.4 सेंटीमीटर। कहता है इसका एरिया बताएं सूटेबल सिग्निफिकेंट फिगर तक। आपको एरिया का फार्मूला पता है रेक्टेंगल का एल क्रॉस बी। जब आपने मल्टीप्लाई किया 6.7 को 5.4 से आंसर आएगा 36.18 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब आपको पता है इसको राउंड ऑफ करके लिखेंगे तो क्या आंसर आएगा 36, बिकॉज 36 हमारा एक्यूरेट है, 18 हमारा क्या है डाउटफुल है, तो उसको हमने निगलेक्ट कर दिया। ओके बेटे, उसने पूछा रीजनेबल बताना है सिग्निफिकेंट तक, तो रीजनेबल 36 है, 18 हमारा क्या है डाउटफुल है। ओके बेटे, उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। ये हमारे चैप्टर नंबर 1 के Numericals थे। ठीक है, अगर आपको अच्छी लगे वीडियो तो इसको लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें दोस्तों के साथ उन तक भी ये मटीरियल पहुँच सके। ठीक है, हाँ, और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम चैप्टर 2 स्टार्ट करेंगे। ठीक है, सी यू देन, अल्लाह हाफिज़।